Hello everyone, welcome to Account Mantra. Let's make account easy and score full marks. Student, not for profit organizations के इस पार्ट के अंदर हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर से रिलेटेड है। मैंने बताया था इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस का काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है और यूजुअली क्वेश्चन इस पार्ट से आते हैं। हम जब इस वक्त क्वेश्चन को करेंगे, रीड करेंगे, तो मैं आपको बताऊंगा कि हमें कैसे क्वेश्चन के अंदर जो एडिशनल इंफॉर्मेशन दी हुई है वो हमें कैसे मार्क करनी है और कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए हमें उसका ध्यान रखना है। तो अब हम क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये क्वेश्चन 51 नंबर आपके सामने है और ये क्वेश्चन क्या कहता है ये मैं आपको बता दूं, सीबीएसई 2019 के कंपार्टमेंट में भी ये क्वेश्चन आया था और अब हम इसको पढ़ते हैं। और मैंने जैसे बताया जहां इंपॉर्टेंट पॉइंट है वहां हम इनको मार्क करेंगे ताकि इसको सॉल्व करने में आसानी रहे। और जिस वक्त आप भी ये क्वेश्चन कर रहे हैं आगे भी, तो आप इन चीज़ों का ध्यान में रखें ताकि क्वेश्चन सही ढंग से प्रॉपर वे में जल्दी से जल्दी हो जाए। Following is a receipt and payment account of Bharti Club for the year ended 31st March 2019. Receipt and payment account उन्होंने दे रखा है। रिसीप्ट साइड में क्या दे रखा है? To balance brought down 10,500। ये मैं पढ़ता नहीं, आप देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इसके अंदर अभी कुछ नहीं है। जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो एडिशनल इंफॉर्मेशन में है और इस एडिशनल इंफॉर्मेशन को हमने कैसे पढ़कर कैसे क्वेश्चन में मार्क करना है और उसके बाद जब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो हमने कब कैसे उसको जना देखना है वो मैं अभी आपको बताता हूं। एडिशनल इंफॉर्मेशन क्या दे रखी है उन्होंने पर्टिकुलर्स में, एक तो 31 मार्च 2018 के बैलेंस दे रखे हैं और दूसरा 31 मार्च 2019 के बैलेंस दे रखे हैं। क्या दे रखा है? एडवांस सब्सक्रिप्शंस। अब जरा हम, हम देखेंगे क्वेश्चन में हमारे पास रिसीप्ट एंड पेमेंट में सब्सक्रिप्शंस कहाँ दे रखा है। रिसीप्ट साइड में सेकंड, सेकंड आइटम जो उन्होंने दे रखी है, पर हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एडवांस सब्सक्रिप्शंस को एक नंबर जना देंगे। जहां हमने उसको एक नंबर दिया वहीं हम लोग एक नंबर यहाँ रिसीप्ट एंड पेमेंट में भी देखेंगे, ताकि जिस वक्त हम लोग इसको अकाउंट फॉर कर रहे हैं अपने आंसर के अंदर, तब हम लोग इसको प्रॉपर वे में इसकी ट्रीटमेंट दे सकें। दूसरा उन्होंने दे रखा है आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शंस। आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शंस इसका मतलब जो सब्सक्रिप्शंस हैं उसी में आउटस्टैंडिंग भी आती हैं और एडवांस भी आती हैं। तो ये हमारा दूसरी आइटम है। तो ये वन और टू आइटम हमारी सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड है। तीसरा उन्होंने दे रखा है बुक। बुक हम लोग जो ना कहाँ देखते हैं, बुक हमारे पास पेमेंट साइड के अंदर आ रखा है। हमने इसको नंबर दिया तीन और बुक्स के जना जो पेमेंट साइड है वहाँ पे हमने नंबर दे दिया तीन। उसके बाद है nine percent investment. Nine percent investment को हमने दे दिया चार नंबर पार्ट। और हम लोग देखते हैं कि ये नाइन परसेंट इन्वेस्टमेंट कहाँ पे आ रखी है। नाइन परसेंट इन्वेस्टमेंट एक तो इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट में रिसीप्ट साइड में आ रखी है, तो ये हमने चार नंबर यहाँ पे दे दिया। और पेमेंट साइड में कहीं इन्वेस्टमेंट नहीं, इसका मतलब ये इन्वेस्टमेंट हमारी पुरानी चली आ रही है। उसके बाद क्वेश्चन क्या कहता है, prepare income and expenditure account of the club for the year thirty first March two thousand nineteen and its balance sheet as at इकतीस मार्च दो हजार उन्नीस। तो हमें बैलेंस शीट भी बनानी है और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट भी बनाना है। चलिए अब इसको हम लोग बनाते हैं। ठीक है स्टूडेंट, ये हमने इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट का फॉर्मेट ड्रा कर लिया, जिसमें क्रेडिट साइड में इनकम है, डेबिट साइड में एक्सपेंडिचर है। आइए अब हम इसको बनाते हैं। तो हमें क्या दे रखा है उन्होंने क्वेश्चन के अंदर, सबसे पहले रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में दे रखा है to balance brought down, cash balance और बैंक बैलेंस है। मैंने आपको बताया था इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में हम लोग कैश एंड बैंक बैलेंस नहीं लेते हैं। ये <coughs> ये एक नॉमिनल अकाउंट है और इसके अंदर जो हमारे ईयर के इनकम एंड एक्सपेंसेस हैं उनको हम लोग इसमें लेते हैं। इसमें रिसीट रिसीट और पेमेंट बेसिस के ऊपर या रियल बेसिस के हिसाब से ट्रांजैक्शन नहीं ली जाती है। दूसरा इन्होंने दे रखा है सब्सक्रिप्शन, जिसके ऊपर हमने मार्क कर रखा था वन एंड टू। इसका मतलब हमें एक वर्किंग नोट बनाना है, तो हम लोग सब्सक्रिप्शंस का वर्किंग नोट बनाते हैं। मैं ये सब्सक्रिप्शंस का वर्किंग नोट बना रहा हूं। वर्किंग नोट वन एंड टू। हमें क्या दे रखा है, सब्सक्रिप्शन रिसीट, जो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में आ रखी है, वो कितना अमाउंट आ रखा है हमारे पास, रुपीज सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड। दोस्तों मेरी जो पुरानी वीडियो आपने देखी हो सब्सक्रिप्शंस के अंदर, उसके अंदर मैंने आपको सब्सक्रिप्शंस कैलकुलेट करने का एक गोल्डन रूल देना दिया था, और अगर किसी ने नहीं देखा हो तो वो मेरी पुरानी वीडियो को भी देख लें, और मैं आपको यहाँ पे भी उसके हिसाब से बता देता हूँ। हम लोग क्या करते हैं सब्सक्रिप्शंस के अंदर सबसे पहले लिखते हैं ऐड। ऐड के अंदर कहाँ से शुरू करते हैं हम लोग, outstanding, outstanding at year end. दूसरा क्या करते हैं, advance at at year beginning.
इस तरह से हम लोग वर्किंग नोट के बना दे, बना लेते हैं। उसमें क्या करते हैं? Subscription receipt add outstanding at year end advance at year beginning और लेस क्या करते हैं उसमें से? Outstanding at year beginning advance at year end that means जो ऐड कर दिया, उसका अपोजिट कर देते हैं हम लोग, लेकिन शुरुआत हम लोग आउटस्टैंडिंग से ही करते हैं। तो हमारे पास इन्होंने क्या फिगर्स देना दे रखे हैं? एडवांस सब्सक्रिप्शन उन्होंने दे रखे हैं हमारे पास इकतीस मार्च 2018 का। इकतीस मार्च 2018 का एडवांस देना दे रखा है तो इसका मतलब क्या हो गया? एडवांस एट ईयर बिगनिंग है। कितना अमाउंट है? टू थाउज़ेंड रुपीज़ वो टू थाउज़ेंड रुपीज़ हम लोग यहाँ ले लेते हैं। उसके बाद उन्होंने क्या दे रखा है हमें? 2019 का एडवांस 2019 का एडवांस ईयर एंड का कितना दे रखा है? थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ जो हम लोग यहाँ ले लेते हैं। उसके बाद इन्होंने दे रखा है आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन जो ईयर एंड के ऊपर दे रखी है ईयर बिगनिंग में दे रखी है, वो three thousand four hundred rupees दे रखी है। आउटस्टैंडिंग एट ईयर बिगनिंग का कितना दे रखा है इन्होंने? Three thousand four hundred rupees और एट the year and कितना दे रखा है? ईयर एंड मतलब इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को वो कितना दे रखा है? Four thousand three hundred rupees जो हम लोग यहाँ ऊपर ऐड में कर देते हैं। अब हम इनको ऐड कर देते हैं और ये जो माइनस है, लेस वाले हैं, वो लेस कर देते हैं। अब जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास क्या फिगर्स आ जाते हैं? हमारे पास फिगर आ जाता है sixty nine thousand nine hundred rupees. Sixty nine thousand nine hundred rupees. ये क्या है हमारे सब्सक्रिप्शन का वर्किंग नोट। तो हम लोग कैसे लिखेंगे इसको? हम लोग इसको लिखेंगे इनकम के अंदर बाई सब्सक्रिप्शन और यहाँ इसमें कर देंगे working note one and two. कितना अमाउंट आया था हमारे पास? Sixty nine thousand nine hundred rupees. ठीक है, उसके बाद दूसरा अमाउंट हमारे पास आता है डोनेशन का। डोनेशन कितनी है? फाइव थाउज़ेंड रुपीज इसके साथ हमारे पास कुछ नहीं दे रखा तो हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं by donation five thousand rupees. तीसरा अमाउंट हमारे पास रिसीट में क्या दे रखा है? लाइफ मेंबरशिप फ़ीस। मैंने बताया था आपको लाइफ मेंबरशिप फ़ीस जो होती है, ये हमारे कैपिटल कैपिटल आइटम होती है, क्योंकि ये वन टाइम आती हैं और लाइफ की होती हैं, इसलिए हम लोग इसको कैपिटल फंड्स में ऐड करते हैं। ये इसको हम लोग यहाँ पे इनकम के अंदर नहीं लेते हैं, क्योंकि इनकम और एक्सपेंडिचर के अंदर हम लोग केवल ईयर से ही रिलेटेड आइटम्स को लेते हैं। <clears throat> उसके बाद हमारे पास क्या है? Income from investment by income from investment by interest income interest income आएगी इससे इंटरेस्ट इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट मैंने इसमें भी आपको मार्क करवाया था और मार्क करके मैंने बताया था कि इसमें भी वर्किंग नोट है, क्योंकि हमें नीचे एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रखी है, तो हम लोग इसका भी एक वर्किंग नोट बनाते हैं। क्या वर्किंग नोट बनाते हैं हमारा? ये वर्किंग नोट थ्री हो जाएगा। Working note three, interest income from income from investment. अब हमें क्या दे रखा था? हमें दे रखा था इकतीस मार्च को और इकतीस मार्च अठारह और इकतीस मार्च उन्नीस का फिगर्स, जो कि सेम अमाउंट है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का। तो हमारी इन्वेस्टमेंट कितनी है? इन्वेस्टमेंट हमारी रुपीज ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। हमें और दूसरी इंफॉर्मेशन क्या दे रखी है? Rate of interest. Rate of interest कितना है? Nine percent. Rate of interest nine percent है। तो हम लोग इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे nine percent rate of interest से पच्चीस हजार रुपए के ऊपर, तो कितना इंटरेस्ट आ जाएगा हमारे पास? इंटरेस्ट की कैलकुलेशन क्या होती है? हम लोग इसका इंटरेस्ट का फॉर्मूला जानते हैं, principal into rate into time divided by hundred. तो कितना हो गया हमारा ये अमाउंट? प्रिंसिपल कितना हमारा? Twenty five thousand into rate nine percent divided by hundred into time one year. तो ये अमाउंट हमारे पास कितना आ जाएगा? ये हमारे पास अमाउंट आ जाएगा two thousand two hundred and fifty rupees, rupees two thousand two hundred and fifty. तो ये अमाउंट हम लोग इंटरेस्ट इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट कहाँ ले लेते हैं? यहाँ पे rupees two thousand two hundred fifty rupees. ठीक है फ्रेंड्स, अब हमारे पास इस साइड में कुछ नहीं है रिसीट साइड में। अब हम पेमेंट साइड की साइड जाते हैं। पेमेंट साइड में उन्होंने क्या दे रखा है? सैलरीज का अमाउंट दे रखा है twenty five thousand rupees to salaries, twenty five thousand rupees. दूसरा अमाउंट क्या दे रखा है? Travelling expenses four thousand rupees. इसके साथ भी हमारे पास कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं है, ये भी हमारा एक्सपेंस है टू ट्रैवलिंग एक्सपेंस। कितना अमाउंट है ये? Four thousand rupees. Next item क्या है हमारी? बाई स्टेशनरी। स्टेशनरी अमाउंट कितना है? थ्री थाउजेंड रुपीज। इसके साथ भी कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं है, ये भी हमारा एक्सपेंस है, तो हम लोग इसको भी एक्सपेंडिचर में डाल देते हैं टू स्टेशनरी एक्सपेंसेस।
कितना अमाउंट आ रहा है ये हमारा? थ्री थाउज़ेंड रुपीज़ अब नेक्स्ट आइटम हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट आइटम हमारे पास क्या है? रेंट रेंट के अंदर भी रेंट भी हमारा एक्सपेंस है। रेंट में भी हमारे पास कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी है तो हम लोग उसको भी एज it is account कर लेते हैं एक्सपेंडिचर साइड में टू रेंट रेंट कितना अमाउंट है? थर्टी टू थाउज़ेंड रुपीज़ उसके बाद हमारे पास क्या है? बुक्स बुक्स के साथ हमारे पास एडिशनल इंफॉर्मेशन है। और बुक्स क्या है हमारी? ये कैपिटल एक्सपेंडिचर है रेवेन्यू एक्सपेंडिचर नहीं है। तो हमारे पास क्या आएगा इसके अंदर? हमारे पास इसके अंदर क्या आ सकता है? हमारे पास इसके अंदर डेप्रिसिएशन आ सकता है, लेकिन हमें डेप्रिसिएशन की कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है। तो इसका मतलब हमें बुक्स के डेप्रिसिएशन नहीं लेना है। हमें क्या लेना है? हमें एक वर्किंग नोट बनाना है। वर्किंग नोट में हमें इतना देखना है कि हमारे पास बुक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, ताकि हम लोग इसको बाद में जैसे बैलेंस शीट बनाएँगे, तब हम लोग इसको ले सकें। अब मैं ये बुक का जो वर्किंग नोट है, वो वर्किंग नोट बनाता हूँ। ठीक है स्टूडेंट, हम लोग इस टाइप से वर्किंग नोट फॉर बुक्स बनाते हैं। तो उसमें हमें क्या दे रखा था? ओपनिंग बैलेंस। ओपनिंग बैलेंस कितना दे रखा था इन्होंने? Opening balance opening balance books का मतलब दे रखा है हमारे पास इकतीस मार्च 2018 का जो बैलेंस है वो कितना दे रखा है? रुपीज एट थाउज़ेंड। उसके बाद पेमेंट साइड में हमें क्या दे रखा है? बुक्स के अंदर हमने फर्दर चार हज़ार रुपए की इन्वेस्टमेंट की है। तो हम क्या है ये हमारी? Purchase of books. Purchase of books कितने की है? रुपीज फोर थाउज़ेंड की। अब हमें कोई हमने इस पे डेप्रिसिएशन नहीं दे रखा तो डेप्रिसिएशन नहीं लेना है। और हमें देखना है कि हमारे पास अब ये टोटल कितना हो गया? रुपीज ट्वेल्व थाउज़ेंड। तो ये ट्वेल्व थाउज़ेंड क्या हो गया हमारा? इसका मतलब हमारा ईयर एंड का बैलेंस हो गया। और हमें ईयर एंड का बैलेंस भी दे रखा है। जो ईयर एंड का बैलेंस दे रखा है हमें एडिशनल इन्फॉर्मेशन में, वो कितना दे रखा था? ट्वेल्व थाउज़ेंड रुपीज। तो इसका मतलब ये हमारा यहाँ टैली हो गया। हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं बैलेंस एज ऑन इकतीस मार्च 2019। अगर ये बैलेंस मेरा टैली नहीं होता तो इसका मतलब ये था या तो मेरी कुछ बुक्स बिकी हैं या इसमें कहीं कुछ डेप्रिसिएशन है, लेकिन हमारे पास यहाँ तो डेप्रिसिएशन का दिया हुआ है, ना ही कोई बुक बिकी है। अगर कोई बुक बिकती भी तो भी हमारे पास रिसीट एंड पेमेंट में कोई ना कोई पेमेंट आ रखी होती जो हमारे पास नहीं आ रखी है। तो उससे भी हमें यह प्रूफ हो जाता है कि हमारी कोई बुक्स नहीं बिकी है और जो बैलेंस है हमारा इकतीस मार्च 2019 का वो बारह हजार रुपए का है जो टैली हो जाता है। इसका मतलब हमें बुक्स का इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में कुछ नहीं लेना, जो हम लोग बैलेंस शीट में लेंगे। ठीक है स्टूडेंट, अब हमारे पास इसके अंदर क्या दे रखा है? Balance carry down cash balance का, जो मैंने बताया था आपको इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में हम लोग नहीं लेते हैं। इसका मतलब हमारे पास या तो कुछ सरप्लस है या कुछ डेफिसिट है। हम लोग देखते हैं कि हमारे पास यहाँ पे सरप्लस आ रहा है क्योंकि इनकम साइड का टोटल हमारे पास यहाँ पे ज्यादा आता नजर आ रहा है, तो हमारे पास सरप्लस आएगा, तो हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं टू Surplus excess of income over expenditure. ठीक है स्टूडेंट, अब हम लोग यहाँ टोटल करते हैं और जो टोटल करते हैं हमारे पास वो टोटल हमारे पास है ना कितना आ जाता है, क्रेडिट साइड का, इनकम साइड का, इनकम साइड का हमारे पास टोटल आ जाता है five zero five zero, nine and two eleven, ten, seven seventeen, six and one seven, seventy seven thousand one hundred and fifty rupees जो हमारे पास यहाँ भी आ जाएगा seventy seven thousand one hundred and fifty rupees. हम लोग वर्किंग में अपना कर लेंगे कि हमारे पास जो पहले चार आइटम आ रही है उनका टोटल कितना आ रहा है, और अगर हम उनका जो है टोटल जो है देखते हैं तो हमारे पास कितना आ जाएगा, thirty nine thousand plus twenty four thousand plus twenty five thousand, ये हमारे पास कितना आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा सिक्सटी फोर थाउजेंड। इसका मतलब हमारे पास सरप्लस जो है वो हमारे पास कितना बच गया, thirteen thousand one hundred and fifty rupees. ये हमारा बैलेंसिंग फिगर है, ये हमारा बैलेंसिंग फिगर है और ये हमारा ईयर का सरप्लस है। ये हमने इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बना दिया। अब हम लोग बैलेंस शीट बनाएंगे। अब हमारे पास क्या है बैलेंस शीट के अंदर, इन्होंने 31 मार्च 2018 की बैलेंस शीट भी नहीं दे रखी और 31 मार्च 2019 की हमें बैलेंस शीट बनानी है। तो हमें पहले दो, 31 मार्च 2018 की बैलेंस शीट बनाएंगे। इसमें हम लोग दो बैलेंस शीट बनाएंगे, 31 मार्च 2018 की और 31 मार्च 2019 की। तो चलिए अब बैलेंस शीट ड्रॉ करते हैं। ठीक है स्टूडेंट, ये हमने बैलेंस शीट का फॉर्मेट बना दिया। पहले हमें बनानी है ओपनिंग बैलेंस शीट इकतीस, that is 31 मार्च 2018 की बैलेंस शीट। अब हम लोग देखते हैं हमारे पास कौन कौन से फिगर्स दे रखे हैं। हमारे पास सबसे पहले इन्होंने कैश बैलेंस दे रखा है, जो बैलेंस ब्रॉट डाउन है रिसीप्ट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर, वो हमारे पास कितना बैलेंस दे रखा है, वो बैलेंस उन्होंने दे रखा है कैश इन हैंड, जो हम लोग एसेट साइड में लिखे हैं कैश इन हैंड, कितना अमाउंट दे रखा है, ten thousand five hundred rupees. उसके बाद उन्होंने हमारे पास क्या दे रखी थी, हमारे पास बुक्स दे रखी थी 31 मार्च 2018 की आउटस्टैंडिंग बुक्स कितनी दे रखी है उन्होंने हमारे पास एट थाउजेंड रुपीज की। हमारे पास इन्वेस्टमेंट दे रखी है उन्होंने, ये भी हमारा एसेट्स होता है इन्वेस्टमेंट।
इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट कितनी दे रखी है हमारे पास? ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड की। इसके अलावा इन्होंने हमारे पास क्या दे रखा था? सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग इकतीस मार्च 2018 की जो सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग है, वो हमारा एसेट है। तो क्या है ये? सब्सक्रिप्शन एरियर सब्सक्रिप्शन एरियर हमारे पास जो इकतीस मार्च 2018 का है, वो हमारा एसेट है। सब्सक्रिप्शन एरियर हमारे पास कितना दे रखा है? इकतीस मार्च 2018 का three thousand four hundred rupees. इसके अलावा हमारे पास कुछ और दे रखा है जो एसेट साइड के अंदर है। हम देखते हैं, इसके अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है। अब हमारे पास लाइबिलिटी साइड में क्या है? लाइबिलिटी साइड में एडवांस सब्सक्रिप्शन आ रखा है जो इकतीस मार्च 2018 का है, वो हमारी लाइबिलिटीज हैं। कितना अमाउंट है ये? एडवांस सब्सक्रिप्शन कितना अमाउंट है? टू थाउज़ेंड रुपीज का। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद स्टूडेंट अब हमने कैपिटल फंड्स निकालना है। मैंने आपको बताया था कि नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर हम लोग कैपिटल फंड निकालते हैं, कैपिटल नहीं होता, कैपिटल फंड। ये हमारा ओपनिंग कैपिटल फंड आ जाएगा जो हमारा बैलेंसिंग फिगर होगा, क्योंकि हमें इन्होंने कैपिटल फंड इकतीस मार्च 2018 का नहीं दे रखा था, जो हमने बैलेंस शीट बना के कैलकुलेट किया है। और हम लोग देना देखते हैं हमारे पास एसेट साइड्स के अंदर टोटल कितना आ जाता है। इसके हिसाब से हमारे पास टोटल आ जाता है forty six thousand nine hundred rupees, forty six thousand nine hundred rupees. यही हमारा लाइबिलिटी साइड का भी टोटल होगा forty six thousand nine hundred rupees. इसमें से टू थाउज़ेंड रुपीज मैं एडवांस सब्सक्रिप्शन का माइनस कर दूँगा तो मेरे पास ओपनिंग कैपिटल फंड्स कितना हो जाएगा, forty four thousand nine hundred rupees का। ये मेरे पास ओपनिंग फंड्स आ गया। ठीक है स्टूडेंट, अब हम लोग 31 मार्च 2019 की बैलेंस शीट बनाएँगे। स्टूडेंट हम लोग अब 31 मार्च 2019 की बैलेंस शीट बनाते हैं। अब हमारे पास ओपनिंग कैपिटल फंड्स आ गया है, तो हम लोग ओपनिंग कैपिटल फंड्स यहां लिखते हैं। क्या करते हैं, capital fund, capital fund opening मेरे पास कितना आ गया, ओपनिंग मेरे पास आ गया है, मैं इसको इनर कॉलम में लिख लेता हूं forty four thousand nine hundred rupees का। ठीक है स्टूडेंट, अब हम लोग देखते हैं इसके अंदर हमारे पास कुछ लाइफ मेंबरशिप फीस आई थी, वो मैंने बताया था आपको कैपिटल है, वो हम लोग फंड्स के अंदर लिख लेते हैं। तो क्या इसको करूंगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे ऐड करूंगा, मैं क्या ऐड करूंगा, life membership fees, life मेंबरशिप फ़ी कितना अमाउंट है वो? टेन थाउज़ेंड रुपीज़ अब मेरे पास सरप्लस आया हुआ था कुछ, जो मैंने अभी income and expenditure account draw किया था तो वो मैं सब्सक्रिप्शन भी यहाँ ऐड कर लूँगा। ऐड सरप्लस कितना अमाउंट था हमारा? Thirteen thousand one hundred and fifty rupees तो ये इन तीनों को मैं ऐड करूँगा तो टोटल मेरे पास यहाँ पे कितना आ जाएगा? Sixty eight thousand fifty rupees अब हमने जब इकतीस मार्च 2018 की बैलेंस शीट ड्रॉ की थी, उसमें हमने देखा था जो एडवांस सब्सक्रिप्शन है वो हमारी लाइबिलिटीज है। और यहाँ भी हमारे पास कुछ एडवांस सब्सक्रिप्शन आ रखा है इकतीस मार्च 2019 का। तो एडवांस सब्सक्रिप्शन हमारी लाइबिलिटीज है तो वो लाइबिलिटी साइड में आ जाएँगे तो वो क्या आ जाएगा? एडवांस सब्सक्रिप्शन एडवांस सब्सक्रिप्शन मेरे पास कितना आ रखा है? Three thousand five hundred rupees ये मेरा लाइबिलिटी साइड में आ गया। और मेरे पास कुछ लाइबिलिटी साइड में है, अभी कुछ नहीं है जी। चलिए, अब हम एसेट साइड में आते हैं। एसेट साइड में मेरे पास क्या है? Cash in hand cash in hand cash in hand क्या है मेरा? जो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट इन्होंने दे रखी थी, उसका क्लोजिंग बैलेंस कितना अमाउंट है मेरे पास? थर्टी थाउज़ेंड रुपीज़ दूसरा मेरे पास बड़ा अमाउंट क्या है? इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट इन्होंने मेरे को दे रखी है और इन्वेस्टमेंट मेरे को कितना अमाउंट दे रखा था इन्होंने? ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ जो क्लोजिंग बैलेंस दे रखा था। इसके बाद मैंने जना देखा था, उस पर वर्किंग बनाई थी हमने। हमने देखा था कि इंटरेस्ट की जो कैलकुलेशन आ रखी है, जो इनकम एंड रिसीट अकाउंट में हमारे पास इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में हमारे पास आई है, वो आई है two thousand two hundred and fifty उसमें से जो रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट के अंदर हमारे पास बैलेंस आ रखा है, वो कितना आ रखा था? टू थाउज़ेंड रुपीज़ का। इसका मतलब मेरे पास अक्रूड इंटरेस्ट है टू फिफ्टी रुपीज़ का। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा अक्रूड इंटरेस्ट अक्रूड इंटरेस्ट वो मैंने कैलकुलेशन आपको बताई है rupees two thousand two hundred and fifty rupees that is मेरी इनकम जो थी, और उसमें से कितना पैसा मेरे को रिसीव हो गया minus two thousand rupees amount कितना रह गया? टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ मेरे पास बुक्स हैं। बुक्स कितने की है मेरे पास? ट्वेल्व थाउज़ेंड रुपीज़ की। ये हमने वर्किंग में भी देखा था और उसका चेक भी किया था कि हाँ हमारे पास ये है। अब मेरे पास सब्सक्रिप्शन एरियर है जो मेरे को मिलने हैं। तो सब्सक्रिप्शन एरियर मैं यहाँ ले लेता हूँ। सब्सक्रिप्शन एरियर कौन से हैं? आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन एज ऑन इकतीस मार्च 2019 इकतीस मार्च 2019 को मेरे पास सब्सक्रिप्शन एरियर आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन कितनी है? Four thousand three hundred रुपीस की। ठीक है स्टूडेंट, इसके बाद मैं देखता हूँ और कोई आइटम हमारे पास ऐसी आ रही है? जी नहीं, और कोई आइटम नहीं आ रही है। तो अब हम इसको टोटल करते हैं। हम लाइबिलिटी साइड में टोटल करते हैं तो हमारे पास लाइबिलिटी साइड में कितना टोटल आता है? Seventy one thousand five hundred and fifty rupees का। अब हम एसेट साइड में टोटल करते हैं। एसेट साइड में हमारे पास टोटल करते हैं तो हम कितना, हमारे पास कितना आ जाता है? Five hundred and fifty rupees. तो ये आ गए three hundred plus two fifty, और उसके बाद हमारे पास क्या रह गया? Five plus six eleven, one carry forward, three plus one four, four plus two six, six plus one seven, seventy one thousand five hundred and fifty rupees. That means हमारी बैलेंस शीट एज ऑन इकतीस मार्च 2019 को टैली है। ठीक है स्टूडेंट, ये मैंने जो आपको कुछ बारीकियां इसमें बताई हैं उनका बिल्कुल ध्यान में रखिएगा। जो भी हमारे पास एडिशनल इंफॉर्मेशन आ रही है वो वर्किंग नोट के लिए हम लोग मार्क कर लेते हैं, रिसीट एंड पेमेंट में मार्क कर लेते हैं। हम लोग अपने पास ये नोट कर लेते हैं कि कौन सी आइटम ऐसी है जो मेरी रेवेन्यू की है, कौन सी आइटम ऐसी है जो मेरी बैलेंस शीट आइटम्स हैं। तो हम लोग बैलेंस शीट आइटम को बैलेंस शीट के हिसाब से लिखेंगे, रेवेन्यू आइटम्स को हम लोग इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट के अंदर लेके जाएंगे। ठीक है स्टूडेंट, अब इन बारीकों को ध्यान रखेंगे तो हमारा क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इसके जो और क्वेश्चन है वो आप अपने तरफ से निकालने की कोशिश कीजिएगा। अगर आपको कहीं कोई दिक्कत आती है तो मेरे को कमेंट में बताइए, हम उसको सॉल्व करेंगे, उसकी बारीकियों को देखेंगे, ताकि जो हमारा एम है, जो हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हमने 100 आउट ऑफ 100 स्कोर करने हैं, हमने फुल मार्क्स स्कोर करने हैं इसके अंदर, तो वो हम लोग फुल मार्क्स स्कोर करें और कहीं कोई गलती ना करें। स्टूडेंट, आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दें और इसे एंड तक जरूर देखें, क्योंकि मैं इसके अंदर हमेशा कुछ ना कुछ बारीकी आपको बताता रहता हूं जो आपके पेपर सॉल्व करने में बहुत ही काम आएंगी। Thank you very much.